हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल स्टडी टिप्स पर। I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और आपकी प्रिपरेशन भी बहुत अच्छी चल रही होगी। सारे एग्जामिनेशन के डेट आने शुरू हो चुके हैं। अपनी पढ़ाई को एक नए आयाम की ओर लेकर जाइए और अपनी पढ़ाई में सब सीरियस हो जाएं। तो आज है 28 जुलाई 2021 और आज के जितने भी इंपॉर्टेंट Current Affairs होंगे वो मैं आप लोगों के लिए यहाँ पर लेकर हाजिर हुआ हूं। और देखिए, आज से जो हमारा सेशन होगा इसमें हम लोग Current Affairs तो करेंगे ही करेंगे, साथ ही STATIC GK के कुछ टॉपिक्स को भी इसमें हम लोग इंक्लूड करेंगे, क्योंकि STATIC GK का भी इंपॉर्टेंस एग्जामिनेशन में उतना ही है जितना और सब सेक्शन का है, क्योंकि इससे भी क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा पूछे जा रहे हैं। तो आज से STATIC GK के एक या दो टॉपिक को डेली वाइज पर हम लोग रिवाइज करेंगे, उसके बाद कवर करते चलेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं देर ना करते हुए अपने सेशन को। देखिए, जैसा कि आपने थंबनेल पर देखा होगा टोक्यो ओलंपिक 2021 का अपडेट। तो देखिए, टोक्यो ओलंपिक 2021 में मैं डेली अभी जितने दिन तक टोक्यो ओलंपिक यानी कि 8 अगस्त तक चलेगा टोक्यो ओलंपिक, तो उस दिन तक जो मेडल का जो अपडेटेड लिस्ट होगा वो आप लोगों के लिए लेकर आऊंगा और टोक्यो पर कंप्लीट वीडियो भी आप लोगों को कर, मिल जाएगा, ठीक है, जिससे कि आपको किसी भी एग्जाम में अगर टोक्यो ओलंपिक 2021 से जो कि पूछेगा ही पूछेगा, उससे आपको कोई परेशानी नहीं होगी। तो चलिए स्टार्ट कर देते हैं। टोक्यो ओलंपिक का मेडल अभी तक में अपडेटेड लिस्ट, जापान हमारा फर्स्ट स्थान हासिल करके बैठा हुआ है, ठीक है। जापान जहां पर कि टोक्यो ओलंपिक हो रहा है, जहां पर अभी जो ओलंपिक समर ओलंपिक हो रहा है 2020 वाला, जो कि 2021 में भी शिफ्ट कर दिया गया था, जापान 10 गोल्ड के साथ ये टॉप पर बना हुआ है। वहीं यूनाइटेड स्टेट्स 9 गोल्ड के साथ ये दूसरे स्थान पर है, चाइना भी 9 गोल्ड के साथ दूसरे स्थान पर, ये तीसरे स्थान पर है, ठीक है। देखिए, इसका जो टोटल मेडल है 25, लेकिन ये दूसरे स्थान पर क्यों है भाई? क्योंकि इसका गोल्ड जापान से कम है। मैं डेली इस बात को आपको बताता हूं। इंडिया का अभी, इंडिया हमारे प्यारे भारत का अभी मेडल लिस्ट में बहुत ही नीचे स्थान है, 41, ठीक है, 41st। तो ये 41वां स्थान है, अभी बहुत नीचे है, अभी हमें बहुत इंप्रूवमेंट की जरूरत है। फिर भी जो एक गोल्ड, एक, एक सिल्वर मेडल हमारे देश के लिए मीराबाई चानू के द्वारा लाया गया है, बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत गर्व है हमारे मीराबाई, हमारे देश को मीराबाई चानू पर। एक सिल्वर मेडल वेट लिफ्टिंग में लेकर आई है ये। चलिए, अब हो गया यहां से तक का। अब देखते हैं कि आज का Current Affairs, विश्व हेपेटाइटिस दिवस किस दिन मनाया जाता है? विश्व हेपेटाइटिस दिवस किस दिन मनाया जाता है? 28 जुलाई को विश्व हेपेटाइटिस दिवस हर साल मनाया जाता है, हेपेटाइटिस को लेकर लोगों में अवेयरनेस बढ़ाने के लिए, ठीक है। ये लीवर का रोग है, यहां पर आप देख रहे होंगे लीवर, लीवर का स्ट्रक्चर है विश्व हेपेटाइटिस दिवस में, तो ये लीवर को अफेक्ट करता है हेपेटाइटिस। तो ये विश्व हेपेटाइटिस दिवस हेपेटाइटिस में अवेयरनेस बढ़ाने के लिए, लोगों के बीच अवेयरनेस बढ़ाने के लिए यूनाइटेड नेशंस के द्वारा हर साल 28 जुलाई को विश्व हेपेटाइटिस दिवस मनाया जाता है। इस बार की थीम क्या रही है? हेपेटाइटिस कांट वेट। बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जाएगा। हेपेटाइटिस कांट वेट 28 जुलाई 2021 विश्व हेपेटाइटिस दिवस का थीम रहा है, यानी कि हेपेटाइटिस इंतजार नहीं कर सकता है। चलिए अब आगे देखते हैं, यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल में भारत के किस स्थान को अभी शामिल किया गया है। बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी अभी थोड़े दिन पहले, मतलब दो या तीन दिन पहले 25 जुलाई को काकतीय रुद्रेश्वर मंदिर के बारे में हमने सुना था, जिसे रामप्पा मंदिर भी कहते हैं। रामप्पा मंदिर भी इसका नाम है। काकतीय वंश के रुद्रेश्वर जो रुद्र राजा था, ठीक है, उसने बनाया था 800 साल पहले काकतीय रुद्रेश्वर मंदिर, जिसको मार्को पोलो के द्वारा कहा गया था। ये सारे मंदिरों में ये बहुत आकाश का तारा है, जगमगाता हुआ तारा है, ठीक है। काकतीय रुद्रेश्वर मंदिर, इसको 800 साल पहले यूनेस्को का वर्ल्ड हेरिटेज साइट में स्थान मिला था और ये उनचालीसवां विश्व विरासत स्थल है यूनेस्को का भारत में। अब चालीसवां कौन बन गया? चालीसवां कौन बन गया? मतलब भारत में अभी यूनेस्को का विश्व हेरिटेज, वर्ल्ड हेरिटेज साइट कितने हो गए? चालीस हो गए। कितने हो गए? चालीस हो गए। और कि ये धौलावीरा बना है, यानी कि जो हड़प्पा सभ्यता का जो खुदाई स्थल में गुजरात के धौलावीरा, धौलावीरा मिला, आप यहां पर देख रहे होंगे, ठीक है, धौलावीरा, तो इसको यूनाइटेड स्टेट यूनेस्को के द्वारा वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किया गया। अभी चाइना में, चाइना में, ठीक है, यूनेस्को का चालीसवां बैठक चला, ठीक है, यूनेस्को का चालीसवां बैठक चला, ठीक है। उसमें, इसमें भारत को, भारत को, भारत के दो प्लेसेस को यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में जगह दिया गया। कौन कौन? धौलावीरा, काकतीय रुद्रेश्वर मंदिर, इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आएंगे ही आएंगे। उनचालीसवां हुआ काकतीय रुद्रेश्वर मंदिर, रामप्पा मंदिर जिसे कहते हैं, धौलावीरा चालीसवां। तो हम देख लेते हैं, एक मिनट, ये, ये जो जयपुर है, जयपुर को 2019 में मिला था किसका, ये क्या बोलते हैं, वर्ल्ड हेरिटेज साइट का। और उससे पहले मतलब ये, ये बना था अड़तीसवां नंबर का, और ये Victorian Gothic and art deco बना था सैंतीसवां नंबर का वर्ल्ड हेरिटेज साइट यूनेस्को का, ठीक है। और अगर बात करें यूनेस्को का, ठीक है, अगर बात करें हम लोग यूनेस्को का, तो इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? यूनेस्को का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो यूनेस्को का हेडक्वार्टर है पेरिस, फ्रांस में, ठीक है। यूनेस्को ये भी पूछा जाता है, यूनेस्को का हेडक्वार्टर है पेरिस, फ्रांस। और इसके अभी हेड कौन है? इसके हेड, इनके चीफ, इनके डायरेक्टर कौन है? ऑद्रे अजूले साहब, ठीक है, ऑद्रे अजूले, याद रखना है, ऑद्रे अजूले, दो बार बोल लीजिए, ऑद्रे अजूले। वहीं पर अगर इसका स्थापना दिवस के बारे में पूछा जाए तो 16 नवंबर 1945, 16 नवंबर 1945, गांठ बांध लीजिए, याद कर लीजिए, कान में खोस लीजिए। यूनेस्को का स्थापना दिवस 16 नवंबर 1945 आपको एग्जाम में आएगा, 16 नवंबर 1945 टिक मार के आ जाइएगा, है ना, 16 नवंबर 1945। अभी एनटीपीसी के एग्जाम में देखा गया था कि जितने भी और इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है उसके स्थापना दिवस से कहाँ हेडक्वार्टर है, उसके हेड कौन है, इससे बहुत ज्यादा क्वेश्चन पूछे गए थे, तो ये बन सकता है क्वेश्चन, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। कटलेस एक्सप्रेस एक मल्टीनेशनल मारीटाइम एक्सरसाइज है, ठीक है, यानी कि बहुदेशीयों के द्वारा, ठीक है, बहुत सारे देश मिलकर एक समुद्री अभ्यास करते हैं जिसका नाम है कटलेस एक्सप्रेस। कटलेस एक्सप्रेस इसके 2021 की शुरुआत हो चुकी है। ये कब तक चलेगा? तो कटलेस एक्सप्रेस चलेगा 6 अगस्त तक, ठीक है, 6 अगस्त 2021 तक चलेगा। कब से शुरू हुआ? तो सोमवार, जो इस बार की सोमवार मंडे से ये शुरू हुआ है, ठीक है, मंडे से शुरू हुआ और चलेगा कब तक? 6 अगस्त 2021 तक, ठीक है। तो ये जो कटलेस एक्सप्रेस में, ये हमने पहले भी बताया कि ये बहुत देशों के द्वारा, बहुत सारे देश मिलकर इसमें भाग लेते हैं। ये समुद्री अभ्यास है। अच्छा, भारत इसमें भाग लिया है कि नहीं? जी हाँ, भारत ने भी इसमें भाग लिया है। नौसैनिक अभ्यास है, समुद्री अभ्यास है, तो इसमें भारत के नौसेना का आईएनएस तलवार, ठीक है, एक भारतीय नौसैनिक जहाज आईएनएस तलवार इसमें शामिल हो रहा है इस एक्सरसाइज में, ठीक है, आईएनएस तलवार इस एक्सरसाइज में शामिल हो रहा है, ठीक है। इसमें 12, देखिए ये अभी कहां पर हो रहा है, ये कहां पर हो रहा है, मल्टीनेशनल मैरीटाइम एक्सरसाइज हो कहां पर रहा है? तो अफ्रीका है ये, ये आप देखते होंगे, ये अफ्रीका, ये जो अफ्रीकन कॉन्टिनेंटल है इसके पूर्वी साइड पर, पूर्वी तट पर एक जगह का नाम है मोम्बासा, ठीक है। अब समुद्री है तो समुद्र के किनारे ही होगा, तो मोम्बासा इसके पूर्वी तट पर एक जगह का नाम है मोम्बासा, यहीं पर ये एक्सरसाइज होगा, ठीक है, यहीं पर ये एक्सरसाइज होगा। तो इसमें 12 अफ्रीकी देश, ठीक है, पूर्वी अफ्रीकी देश, इस साइड के देश बारह, बारह ईस्ट अफ्रीकन कंट्रीज, 12 पूर्वी अफ्रीकी देश, और इसके अलावा जो अलग-अलग अंतर्राष्ट्रीय संगठन है जैसे आईएमओ, इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, यूएनओडीसी, यूएनओडीसी, ठीक है, इंटरपोल और, अ, क्या बोलते हैं, यूरोपियन यूनियन नेवल फोर्सेज और भारत, इन सब मिल, ये सब मिलकर, ठीक है, ये एक्सरसाइज को करेंगे। आई कटलेस एक्सप्रेस बहुत इंपॉर्टेंट है, आईएनएस तलवार इसमें भाग ले रहा है 2021 वाले। चलिए अब देखते हैं यूएसएआईडी, यूएसएआईडी यानी कि यू, यूना, जो यूएस है, United State of America, United State of America, इसका एक संस्था है USAID, United State, United State Agency, United State Agency of, sorry, United State, United State Agency for International Development, International Development. इसकी पहली मिशन निर्देशक कौन बनी है? पहली अमेरिकी भारतीय, ठीक है, अमेरिकी भारतीय मतलब अमेरिका में रहने वाली भारतीय मूल की जो पहली महिला है बीना रेड्डी, इसको USAID United State Agency for International Development की मिशन निर्देशक बनाया गया है। बहुत इंपॉर्टेंट है, मैंने पहले भी बताया था, पहला चाहे इंडिया में हो, चाहे वर्ल्ड में हो, चाहे विश्व में हो चाहे ब्रह्मांड में हो, जो भी होता है एग्जाम रिलेवेंट होता है, एग्जाम में पूछे जाने की 100% संभावना बन जाती है। तो इसका सही जवाब है वीना रेड्डी, इसका सही जवाब है वीना रेड्डी। तो आपको याद रहेगा वीना रेड्डी। तो यूएसएआईडी के ट्विटर हैंडल से इसकी जानकारी दी गई थी। ये है वीना रेड्डी, ठीक है, वीना रेड्डी ये है, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। वहीं पर आप यहां पर देख पा रहे होंगे मल्लिका श्रीनिवासन, मल्लिका श्रीनिवासन पीईएसबी यानी कि पब्लिक एंटरप्राइजेज सॉल्यूशन बोर्ड की चेयरपर्सन कौन है? मल्लिका श्रीनिवासन। सोमा मंडल कौन है? सोमा मंडल जो आप जानते होंगे सेल की, सेल की चीफ है, ठीक है, SAIL steel authority of India limited की चीफ है। वहीं मैरी कॉम के बारे में आपको पता ही होगा। चलिए अब देखते हैं, अभी अभी कल मैंने बताया था कि जो कर्नाटक का, कर्नाटक के मुख्यमंत्री वी एस येदियुरप्पा, ठीक है, बी एस येदियुरप्पा आप यहां पर देख पा रहे होंगे, इन्होंने अपना इस्तीफा वहां के राज्यपाल कौन है, कर्नाटक के राज्यपाल कौन है, थावर चंद गहलोत जी को सौंप दिया। तो अब कोई ना कोई तो मुख्यमंत्री बनेगा ही। तो ये रहे मुख्यमंत्री बसवराज बोम्मई, बसवराज बोम्मई, ठीक है, बन गए हैं कर्नाटक के नए मुख्यमंत्री। इन्होंने दो साल का कार्यकाल पूरा किया। अब बसवराज बोम्मई कर्नाटक का कार्यभार संभालेंगे। कर्नाटक के नए राज्यपाल के रूप में, नए मुख्यमंत्री के रूप में बसवराज बोम्मई को नियुक्त किया गया है। तो आपको ये याद रखना है, बसवराज बोम्मई। देखिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात होती है, जैसे STATIC GK में मैंने पहले ही बताया था कि जो एक STATIC GK के टॉपिक को मैं डेली कवर करूंगा, तो स्टेट के सीएम और कैपिटल, सॉरी स्टेट के सीएम गवर्नर से रिलेटेड हर एक एग्जाम में जितने भी एग्जामिनेशन अभी हो रहे हैं, जो टीसीएस ले रहा है, उसमें गवर्नर और सीएम से क्वेश्चन पूछते ही पूछते हैं। तो अभी एनटीपीसी का सेवेंथ फेज भी चल रहा है, और जो अभी एनटीपीसी सीबीटी टू होगा, जीडी होगा, आरआरबी ग्रुप डी होगा, बीपीएससी है, जेपीएससी, जि, जितने भी एग्जामिनेशन है उसका पीटी के बारे में बात कर रहे हैं, उसमें आपको गवर्नर और सीएम से रिलेटेड क्वेश्चन मिल जाएंगे। तो आप यहां से इस लिस्ट को, आप पीडीएफ को डाउनलोड करके इस लिस्ट को पूरा देख लीजिएगा। जैसे कि आंध्र प्रदेश का गवर्नर कौन है? विश्वभूषण हरिचंदन। विश्वभूषण हरिचंदन साहब आंध्र प्रदेश के गवर्नर, विश्वभूषण हरिचंदन, विश्वभूषण हरिचंदन याद करना है, दो या तीन बार आपको बोल लेना है, विश्वभूषण हरिचंदन। अरुणाचल प्रदेश के ब्रिगेडियर बीडी मिश्रा, असम के जगदीश मुखी, बिहार का फागू चौहान, छत्तीसगढ़ का अनुसुईया उइके, गोवा का पी एस श्रीधरन पिल्लई, ये नए बने हैं, ठीक है, अभी अभी इन्हें यहां पर बनाया गया है। ये पी एस श्रीधरन पिल्लई का पिल्लई कहां थे पहले, इसको आपको बताना है कमेंट बॉक्स में। गुजरात के आचार्य देवव्रत, हरियाणा के बंडारू दत्तात्रेय, हिमाचल प्रदेश के राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर, ये नए बने हैं हिमाचल प्रदेश के, ठीक है, नए बने हैं हिमाचल प्रदेश के। अब देखिए झारखंड में भी नया बना है रमेश बैस, किसके जगह पर बनी, तो द्रौपदी मुर्मू।
कर्नाटक में भी नए बने हैं थावरचंद गहलोत, थावरचंद गहलोत याद रखना है। केरला का आरिफ मोहम्मद खान, मध्य प्रदेश का मंगू भाई छगन भाई पटेल नए बने हैं, पहले आनंदीबेन पटेल थी। महाराष्ट्र का भगत सिंह कोश्यारी ये पहले से हैं। मणिपुर का नजमा हेपतुल्ला, मेघालय सत्यपाल मलिक, मिजोरम हरिबाबू कंभमपाति, ये नए बने हैं, ठीक है, ये नए बने हैं। अब देखिए अभी आगे देखते हैं नागालैंड का आर एन रवि, नागालैंड का आर एन रवि। गवर्नर के बारे में हम बात कर रहे हैं। उड़ीसा का प्रोफेसर गणेश लाल माथुर, प्रोफेसर गणेश लाल माथुर, पंजाब के बीपी सिंह बदनौर, राजस्थान कलराज मिश्र, सिक्किम गंगा प्रसाद, तमिलनाडु बनवारी लाल पुरोहित। तमिलनाडु के मुख्यमंत्री कौन है? एम के स्टालिन, ठीक है। तेलंगाना डॉक्टर तमिलसई सुंदर राजन, सौंदर राजन। त्रिपुरा के सत्यदेव नारायण आर्य अभी बने हैं, ठीक है, अभी बने हैं, और सत्यदेव नारायण ये पहले गुजरात के थे, ठीक है। वहीं पर अब बात करते हैं उत्तर प्रदेश के आनंदीबेन पटेल पहले से हैं, ठीक है। अब उत्तराखंड के कौन है? बेबी रानी मौर्य, उत्तराखंड के बेबी रानी मौर्य, उत्तराखंड के बेबी रानी मौर्य। यहाँ के सीएम कौन है? तीरथ सिंह रावत। वेस्ट बंगाल का जगदीप धनखड़ साहब, जगदीप धनखड़। और यहाँ के सीएम कौन है? ममता बनर्जी। तो ये बात हो गया हमारे देश में जितने राज्य हैं उसके गवर्नर से रिलेटेड। आप इस पीडीएफ को डाउनलोड करके वहां से रिवीजन कर लीजिएगा, पीडीएफ कमेंट बॉक्स में डाल दिया जाता है, वहां से आप जरूर देखिएगा। और देखिए ये एक बार राज्यपाल के बारे में आप बोल देंगे तो हर लिस्ट को अपडेट करते रहेंगे, वहां से आपका हो जाएगा। एंटी एंटनी ब्लिंकन, एंटनी ब्लिंकन जो कि भारत के दो दिवसीय यात्रा पर आए हैं, ठीक है। एंटनी ब्लिंकन ये है साहब, एंटनी ब्लिंकन। अच्छा, ये जो भारत के दो दिवसीय यात्रा पर आए हैं ये किस देश के विदेश मंत्री है, किस देश के फॉरेन मिनिस्टर है? अमेरिका के, अमेरिका के। अभी भारत पर दो दिवसीय यात्रा पर आए हैं तो ये इसीलिए इंपॉर्टेंट बन जाता है कि अमेरिका का विदेश मंत्री कौन है? एंटनी ब्लिंकन। अब देखिए दिल्ली पुलिस का प्रमुख किन्हें बनाया गया है, दिल्ली पुलिस का प्रमुख किन्हें बनाया गया है? Who has been made Delhi police chief? Rakesh Asthana ji को, ठीक है, राकेश अस्थाना जी को दिल्ली पुलिस का चीफ बनाया गया। अब बात करते हैं कि ये जो राकेश अस्थाना जी हैं अभी बीएसएफ के भी डायरेक्टर जनरल बने हुए हैं, ठीक है, और एनसीसी के भी चीफ अभी ये हैं। तो राकेश अस्थाना जी को तीन कार्यभार मिल गया। कौन? तो दिल्ली पुलिस का प्रमुख बनाया गया, ठीक है, वहीं बीएसएफ का डायरेक्टर जनरल भी हैं, एनसीसी के चीफ भी हैं। अगर दिल्ली के बारे में बात करें तो यहाँ के गवर्नर कौन है? यहाँ का एलजी कौन है? लेफ्टिनेंट गवर्नर ये हैं अनिल बैजल, अनिल बैजल साहब, अनिल बैजल साहब, ठीक है। और मुख्यमंत्री के बारे में तो आप जानते ही होंगे सुबोध कुमार जायसवाल, अभी इन्हें सीबीआई का हेड बनाया गया है, ठीक है, डायरेक्टर बनाया गया है, ठीक है। वहीं पर अब सामंत कुमार गोयल और ए के गोयल के बारे में आपको बताना है ये कौन है, ठीक है। अब देखते हैं आगे, आईएमएफ यानी कि international monetary fund, international monetary fund ने 2021 के लिए भारत का विकास दर घटा दिया है। पहले कितना बताया था, अभी घटाकर कितना कर दिया है, तो तीन परसेंट घटा दिया है, ठीक है, तीन परसेंट क्यों? जो कोविड महामारी के कारण, आपको पता होगा कि कोविड महामारी के कारण बहुत जान और माल की क्षति हुई है, ठीक है, हम वरन हमारा इंडिया ही नहीं पूरे विश्व का जान माल का क्षति बहुत ज्यादा हुआ है, जिसके कारण कि हर एक देश, हर एक देश का इकोनॉमिक ग्रोथ थोड़ा सा डाउन हुआ है, ठीक है, थोड़ा सा डाउन हुआ है। तो जितने भी संस्थान हैं जो कि हर देश का इकोनॉमिक ग्रोथ को प्रेडिक्ट करता है, उसमें से आईएमएफ भी है। और आईएमएफ ने भारत का ग्रोथ रेट पहले बताया था 12.5%, उसको घटा दिया 3%, कितना हो गया 9.5%, है ना। तो ये आपको याद रखना है 3%, पहले बताया 12.5%, घटा के कर दिया 9.5%, घटाया कितना 3%। और 2022 के लिए तो और कम कर दिया भैया, 2022 के लिए और कम करके बता दिया 8.5% रहने वाला है। चलिए बात करते हैं आईएमएफ की, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। इसका जो पेटेंट ऑर्गेनाइजेशन है किन, किसके अंडर में आता है, तो यूएन, यूनाइटेड नेशन। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, तो जैसे ही मॉनेटरी फंड पैसे का बात आ रहा है तो ये आप बोल दीजिएगा अमेरिका लेके रखा है इसको, वॉशिंगटन डीसी, ठीक है, वॉशिंगटन डीसी इसका हेडक्वार्टर है। अभी इसके चीफ कौन है, ठीक है, आईएमएफ के एमडी कौन है, एमडी है क्रिस्टलिना जॉर्जीवा, क्रिस्टलिना जॉर्जीवा याद रखना है, क्रिस्टलिना जॉर्जीवा आईएमएफ के चीफ है। और वहीं पर बात करते हैं चीफ इकोनॉमिस्ट ऑफ आईएमएफ कौन है, इंडिया से है गीता गोपीनाथ, गीता गोपीनाथ, इसीलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। चलिए अब देखते हैं आगे। ये अभी हमने देखा कि यूनेस्को का, ठीक है, यूनेस्को का एक मीटिंग चल रहा है, एक बैठक चल रहा था चाइना में, 40वां बैठक, कितना 40वां बैठक, इसमें अलग-अलग कंट्रीज के वर्ल्ड हेरिटेज साइट को शामिल किया गया है ना। तो इंडिया को दो वर्ल्ड हेरिटेज, इंडिया के दो वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स बनाए गए, कौन-कौन, धौलावीरा और काकतीय रुद्रेश्वर मंदिर, काकतीय रुद्रेश्वर मंदिर जिसको रामप्पा मंदिर भी कहा जाता है, आपको अभी तक याद हो गया होगा। उनचालीसवां रामप्पा मंदिर, काकतीय रुद्रेश्वर मंदिर, 40वां धौलावीरा। तो 40 वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हैं, आप यहां से इनको देख लीजिएगा किस वर्ष में की दिया गया, ये आप देखकर इसको रिवीजन कर लीजिएगा, ये इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछ, पूछने की संभावना 100% है, ठीक है। तो किसी ना किसी सेट में आपको ये देखने को मिल जाएगा। 40 है, 40 के 40 आपको इस पीडीएफ में दे दिया गया है, ठीक है, आप यहां से देख लीजिए। जैसे कि सबसे पहला पूछा जा सकता है आगरा में, आगरा का किला को सबसे पहले यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किया गया था, जो कि वर्ष था 1983, और संबंधित राज्य कौन सा है, उत्तर प्रदेश। फिर उसी साल, उसी साल अजंता की गुफा, एलोरा की गुफा और ताजमहल, यानी कि 1983 में 4 वर्ल्ड हेरिटेज साइट शामिल किए गए थे, लेकिन उनमें से सबसे पहला है आगरा का किला, ठीक है, आगरा का किला। वहीं देखेंगे उन्नीस सौ चौरासी यानी कि पांचवें नंबर महाबल-, महाबलीपुरम के स्मारक, सूर्य मंदिर, मानस वन्य जीव अभ्यारण्य, तो ये वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल है। असम इसकी राज्य है, ठीक है। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान 1985 में ही असम, 1985 में केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान राजस्थान में है। गोवा का चर्च जो कैथेड्रल चर्च है 1986 में गोवा में। तो ये आप यहां से पीडीएफ को देख लेंगे और इस पर मैं एक कंप्लीट, एक कंप्लीट वीडियो बना दूंगा यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स के अलग-अलग उसके बारे में हर कुछ डिटेल में बता दूंगा, आप वहां से भी देख सकते हैं, यहां से पीडीएफ को डाउनलोड करके आप रिवीजन कर सकते हैं। देखिए एक बहुत इंपॉर्टेंट, जैसे 40 के 40 हैं, ठीक है, 40 के 40 है, 40वां हो गया धौलावीरा, उनचालीसवां हो गया काकतीय रुद्रेश्वर मंदिर धौलावीरा, अड़तीसवां था जयपुर, सैंतीसवां था विक्टोरियन गोथिक आर्ट डेको और छत्तीसवां अहमदाबाद, पैंतीसवां ली कार्बूसियर के स्थापत्यकार 2016 में चंडीगढ़ में यह है, ठीक है। कंचनजंगा राष्ट्रीय उद्यान चौंतीसवां 2016 में दिया गया था, सिक्किम में है। नालंदा को दिया गया वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा 2016 में, जो कि बिहार में है। 2014 में ग्रेट हिमालयन राष्ट्रीय उद्यान 2014 में हिमाचल प्रदेश। तो इस तरह से आप एक बार इसको पढ़ लीजिएगा, आपको याद हो जाएगा। देखिए अब मैं बता दूं कि क्या बोलते हैं, यूनेस्को का, यूनेस्को का जो मीटिंग हुआ उसमें, उसमें मैड्रिड के, मैड्रिड, मैड्रिड का, मैड्रिड का दो जगह है, Paseo del Prado, Paseo, Paseo del Prado और एक है आपका रेटिरो पार्क, रेटिरो पार्क बोल के है। इन दोनों को, मैड्रिड के इन दोनों जगह को, ठीक है, पासेओ डेल प्राडो और रेटिरो पार्क, इसको भी यूनेस्को ने वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किया है। तो विश्व के बारे में अगर आपसे पूछे तो ये आपको याद रखना है, जो कि अभी चालीसवां बैठक हुआ है यूनेस्को का, किस कहां पर, चाइना में। तो इसके याद रखना है इसीलिए क्योंकि अभी भारत को भी दिया गया और किस, और किसको किसको दिया है उसमें आपको पूछा जा सकता है। तो दोस्तों ये रहा आज का हमारा complete most important current affairs. अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी है तो आप लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें, क्योंकि इससे हमें मोटिवेशन मिलती है आपके लिए मेहनत करने के लिए। अब, अब हम मिलेंगे ऐसे ही कुछ अच्छे और नए वीडियोज के साथ आपके सामने। तब तक के लिए आप सेफ रहें, स्वस्थ रहें और जय हिंद, जय भारत।